दस मिनिट, सिर्फ दस मिनिट के अंदर आपको इतना कुछ समझा दूँगा जो आपने पुरे साल में नहीं सिकाऊगा जोगरोफी के लिए So hi everyone, कैसा हुआ आप सुभी लोग दिस वर जावनों भाईया और आज के वीडियो, एक काफी ज़ाधा important वीडियो है उन सब इस्टूट्स के लिए जिनका 26th मार्च को जोगरोफी का last paper है और ये वीडियो सारे वीडियों की इस्टूट्स के लिए अब यह मैं ट्रें करता है आप English वीडियम से हो, Semi से हो, Marathi से हो, Hindi से हो ये वीडियो सब के लिए होने वाली है, एक काफी important वीडियो है because आज के इस वीडियो में मैं आपको से के साथ share करने वाला हूँ मैंने खुदने जोगरोफी के इंदर 39 marks केसे कूर के थे 40 में से 40 में से 39 में कैसे लिए क्या है, मेरा एक मार कापे गया मैं आपको बहुच दो बताने वाला हूँ, तब तक आपसे लिए को guess करना है, comment करो मेरा एक मार कापे गया होगा, object किसमें, map में कापे गया होगा, आप लोगो guess करना है and guys आज के वीडियो में सारे के सारे important chapters, आपको हर एक chapter को कैसे prepare करना है कौन साब बेस तरीका है, chapters को prepare करने का, आपको किस तर से out of marks तक score करना है, कौन से important questions है, map marking के लिए कौन से important questions है आपको graph case से prepare करना है, हर एक चीज, maps एक शेयर करने वाला हूँ, make sure आप इस वीडियो को end तक देख रहे हो आपको इस वीडियो को शेयर करना है, आपको इस वीडियो को शेयर करना है, आपको अच्छे marks चीज, आपको पता होना चीज, आपको marks कितने चीज आपको अभी कभी कमेट करना है, कि आपको इतने माक्स चाहिए, फिर से कुछ भी हो जाया 40 में से, जो अपना जोग्रोफी बूगोलार सब्जेक्ट है, आपको उस में कितने माक्स चाहिए, अभी कभी कमेट करो, एंड इस वीडियो पर एम करता है, पूरे के पूरे एट आपको इतने माक्स के लिए, तो लाइक दो दौगा कमारो, एंड आप से लिए को इस वीडियो को शेर करना है, अपने सारे फ्रेंट के जात, तो देखो सबसे बिलिए जीज, जोग्रोफी के इंदर, टोटल 9 चैप्टर्स है, टोटल 9 चैप्टर्स है, एंड इन दोग्रो चैप्टर्स है, चैप्टर्स 3, 5, 6, 7, 9, यह जो पाँ चैप्टर्स है, सबसे जादा इम्बॉर्डन चैप्टर्स है, विकॉस काफि सबसे बेटेश रखते है, अब देंको चैप्टर्स 3 काफि सबसे इंदर, एक तरह से बेस है, आपके पूरे जोग्रोफी के लिए, तो कर दिए एक लाइप सुझ साहरे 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 साहरा एक कार लो इंपोर्टेंट कोश्चन्स में लिए वीडियो गाना दिया लिए लिए जाके चेक आउट करना है बट गाइस अगर आपके कंसेप्स क्लियर है आप लोग ईजीली जोगरोफिक इंदर अच्छा उस लेकर आ जाओगे और जोगरोफिक कैसे पढ़ना है भाईया तेको सबसे आप लोग आना लाइन वाइस पढ़ो फॉर एजम्पल चैप्र नवर बट चैप्र नवर न तो कहरें चिंदी चैप्टर है बट चिंदी नहीं हो चिंदी नहीं है चार मा के लिए कोश्य बनता है तो अगर मैं आपको बताऊं चैप्ट नमर टू से अगर अपन स्टार्ट हो जाएगी एकदम उच्छी से हर एक चीज़ कर लोगे तो आप सभी लोग को लाइन वहीं सी पढ़ना है मैंने भी इसे पढ़ा था एंड गईज चैप्टर नमबर 45679 काफी छोटे चैप्टर है काफी सिंपल चैप्टर है तू को भी आड़ कर लो ये 6 चैप्टर सबसे लोगे मैं ने कल के लाइज सेशन में आपके साथ हर एक चीज़ कर दिया आप जोच एक पेचिक के चैप्टर रहे एक दम सिंपल तो आप सवी लोगों से पढ़ लेना है जीए जो शेप्टर जयोग साथ चैप्टर सबसे साथ है सबसे साथ एंपॉटब्से सब्सेश्चा कर देना है अब यह अंसर लिखना तो आते हैं जमता ही नहीं है और सब कुछ अब अनसर लिखना नहीं आता तो इसके लिए क्या करना है मैं एक लिए एक काफी इंपॉर्टन लाइशन रिगा उसके अंदर हर एक लाइशन आपसे लिख स्बस्राइब कर दो एक लिख हो सबस्क्राइब करना है यह ऊप्सें के लिख लिए इसके लाइए हो आपके graph होगे, maps होगे, उसके लिए ही होते हैं, and remaining 14 marks, answer in detail, answer in brief, इसके लिए होते हैं, तो आप से लोगों, यह जो 26 marks है, एकदम अच्छे से prepare कर लेना है, object कि उसे आपके एकदम अच्छे से हो जाएंगे, then जो अपने graph वाली question है, जो अपने maps वाली question है, उने एकदम अच्छ के लिए, आपको question answer, एकदम अच्छे से read कर लेना है, एकदम अच्छे से prepare कर लेना है, जो भी modern questions है, उने आपको already बता दिये, आपको जाएंगे check out कर लेना है, and guys answer लिखना most important है, जो अपना examiner है, एकदर से बच्चा है, उसको आपको आपको एकदम अच्छे से, आपको जो आपके screen के उपर, एक काफी important video का link आगया होगा, उससे आपको एकदम अच्छे से follow करना है, एकदम अच्छे से पढ़ाई करते हो, and is, bye bye